हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे section 11 of the Punjab land revenue act 1887। यहाँ पर सेक्शन 11 एंड सेक्शन 12 दोनों हमें एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के बारे में बताते हैं, बट आज हम ओनली सेक्शन 11 डिस्कस करेंगे और अगली वीडियो में सेक्शन 12 डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेक्शन 11। सेक्शन 11 हमें बताता है superintendence and control of revenue officers, यानी कि जो रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं उनको कंट्रोल कौन करता है, इनका सुपरिटेंडेंट कौन होता है। तो देखिए, जब हम एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वहाँ टीचर्स ड्यूटी देते हैं और उन इन्विजिलेटर्स को कंट्रोल कौन करता है, सुपरिटेंडेंट कंट्रोल करता है ना उनको भी। तो वैसे ही जो सेक्शन 11 है इसमें जो रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं उनको भी सुपरिटेंडेंट कंट्रोल करता है, बट इनका जो सुपरिटेंडेंट होगा वो कौन होगा वो इस सेक्शन में बताया गया है। हमने पहले सेक्शन 6 डिस्कस किया था जिसमें क्लासेस ऑफ रेवेन्यू ऑफिसर्स हमने पढ़ा था, जिसमें सबसे पहले द फाइनेंशियल कमिश्नर आते हैं, द कमिश्नर, फिर द कलेक्टर और the assistant collector of the first grade and the assistant collector of the second grade. तो इसी सीक्वेंस में आज हम इस सेक्शन में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले आते हैं फाइनेंशियल कमिश्नर। तो फाइनेंशियल कमिश्नर को कौन कंट्रोल करेगा? The state government, यानी जो पंजाब के फाइनेंशियल कमिश्नर हैं उनको पंजाब गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। और बाकी के जो अदर रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं वो किसके सबॉर्डिनेट होंगे? वो फाइनेंशियल कमिश्नर के सबॉर्डिनेट होंगे। और उसके बाद आता है कलेक्टर और असिस्टेंट कलेक्टर फर्स्ट ग्रेड और असिस्टेंट कलेक्टर सेकंड ग्रेड। यह सब कमिश्नर के अंडर होंगे, बट कमिश्नर हैं जो उनके ऊपर किसका कंट्रोल रहेगा? द फाइनेंशियल कमिश्नर का। और इसके बाद आता है कलेक्टर। कलेक्टर के अंडर कौन आएंगे? जो तहसीलदार है और नायब तहसीलदार है उन पे कंट्रोल किसका होगा? कलेक्टर का होगा। तो यह था सेक्शन 11। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you.